अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे प्यारे भाइयों, अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की ज़रूरी अपडेट। और जैसा कि आपको पता है कि कोरोना वायरस ख़त्म हो चुका है, लेकिन नया नया वायरस आ चुका है, इसको लेकर के अपडेट शेयर करूंगा, तो वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आ जाए। सबसे पहले मैं आप लोगों से सॉरी बोलना चाहूँगा। कल मैंने ट्विटर पे एक ट्वीट शेयर किया था कि सऊदी अरब ने इकामा वीज़ा एक्सटेंड किया है सिर्फ उन देशों पे जिन देशों की फ़्लाइट को दोबारा बैन किया गया है। तो मैं जल्दी जल्दी में ट्वीट कर दिया था, मुंह से बोल करके हिंदी में, समझ में मैं समझा नहीं था ठीक से, ठीक है, सॉरी। तो आपको मैं फिर से बता रहा हूँ, कल मैं शादी में भी था, जल्दी जल्दी में गलत हो गया, सॉरी। समझ सकते हो आप मेरी फीलिंग। वीडियो नहीं बनाया था मैंने, बस ट्विटर पे बताया था। वीडियो तो आपको बना करके दूसरे टॉपिक को बता दिया था क्वारंटाइन वगैरह में, उस बारे में थोड़ी बात करेंगे। आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ। तो सऊदी गवर्नमेंट ने आप सबके लिए गुड न्यूज़, वैसे आपको पता चल गया होगा लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ दोबारा से कि सऊदी अरब ने जिन देशों पर फ़्लाइट पर बैन लगा रखा था था और है, ठीक है, जैसे कि आपको पता है कि अभी भी फ़्लाइट बैन है क्योंकि फ़्लाइट इंडिया की एक दिसंबर से खुलेगी, तो फ़्लाइट बैन है। तो सऊदी गवर्नमेंट ने जिन देशों पर फ़्लाइट पर बैन अभी तक लगा हुआ था उन सभी देशों का वीज़ा इकामा फ्री में एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। हालांकि अभी आपका इकामा वीज़ा एक्सपायर दिखा रहा होगा या तीस नवंबर तक ही होगा, तो आपको बता दूं ये कल ऐलान हुआ है, एक हफ्ता पंद्रह दिन बीस दिन लग सकता है इसको एक्सटेंड होने में, ठीक है। तो एक्सटेंड कब तक हुआ है? इकतीस जनवरी 2022 तक। एक दिसंबर से फ़्लाइट खुलेगी और 2022 जनवरी इकतीस जनवरी तक जो है आपका वीज़ा इकामा फ्री में एक्सटेंड हो गया। मतलब सऊदी गवर्नमेंट को पता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था ना, याद है आपको, कि जब भी फ़्लाइट्स खुलेगी तब ये लोग इकामा वीज़ा फ्री में एक्सटेंड करेंगे। मैंने कल की वीडियो में ये भी कहा था कि सऊदी गवर्नमेंट इकामा वीज़ा एक्सटेंड नहीं करेगी क्योंकि कुछ ना कुछ सोर्स होता है ना। आज ही वेबसाइट की पे एक ट्वीट आया था जिस पे बताया गया था कि अभी कोई एक्सटेंड नहीं हुआ, लेकिन सऊदी गवर्नमेंट रोज़ कुछ ना कुछ नया ऐलान कर देता है, जो हम वीडियो बनाने के बाद कुछ और ही अपडेट आ जाती है। तो आप लोग समझ सकते हो। अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, कुछ देर के बाद कुछ और अपडेट आ जाए तो इसका जिम्मेदार तो मैं नहीं हूँ ना। जो अपडेट आएगी एक दो घंटे के बाद कुछ और भी चेंज हो सकता है। तो चैनल पर बने रहिए और ट्विटर अकाउंट पर बने रहिए, क्योंकि वीडियो आप अभी देख रहे हैं, क्या पता अपडेट चेंज हो गया है, ट्विटर पर नया अपडेट आ चुका है इसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो बहुत बहुत अच्छी बात है, आप लोगों का इकामा वीज़ा फ्री में एक्सटेंड हो गया इकतीस जनवरी 2022 तक, मुबारक हो। एक दिसंबर से फ़्लाइट खुली जाएगी, डायरेक्ट सऊदी अरब आप लोग आ ही जाओगे। जिन लोगों ने सऊदी में दवा लगा रखी है दोनों, वो डायरेक्ट आ जाएंगे, उनको कोई क्वारंटाइन नहीं करना होगा। जिन लोगों ने एक दवा लगा रखी है सऊदी में, उनको तीन दिन क्वारंटाइन रहना होगा सऊदी के अंदर में। और जिन लोगों ने इंडिया में कोई सी भी वैक्सीन लगा रखी है या आपने वैक्सीन लगाया ही नहीं है, हालांकि एयरपोर्ट पे बिना वैक्सीन वालों को आप मतलब जाने ही नहीं देते हैं, एंट्री ही नहीं देते हैं, ठीक है। अगर आप इंटरनेशनल ट्रैवलिंग कर रहे हो तो, क्योंकि सेफ्टी पर्पज़ की वजह से आपने कोवैक्सीन लगाई है या कोविशील्ड लगाई है, कोई सी भी वैक्सीन लगाई है, तो आपको सऊदी में पाँच दिन का क्वारंटाइन रहना होगा। ये सब चीज़ तो आपको मैं बता ही दी हूँ, फिर भी रिपीट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आप लोग पूछते रहते हैं ना बार बार। और सबसे मेन चीज़ है, नया वीज़ा पे जो भी जाएंगे उनको ये पाँच दिन का क्वारंटाइन रहना होगा, ठीक है, याद रहे। और होटल के बारे में मैंने आपको कल की वीडियो में बता दी थी, अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा हो तो आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और आई बटन में भी वीडियो मिल जाएगा। लगभग दो हज़ार अठारह सौ रियाल आपका पाँच दिन का खर्चा आएगा रहने का, खाने का, हर चीज़ का। कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी लग सकता है। अगली अपडेट है, बहुत सारे साउथ अफ्रीका, बहुत सारे देश है, मैंने कल बोला था ना, बहुत सारे देशों ने, गल्फ देशों ने, यहाँ तक कि अपने इंडिया वालों ने भी कई सारे देशों पर फ़्लाइट को बैन कर दिया है, ठीक है, क्योंकि नया जो वायरस है मिक्रोन करके है, मिक्रोन मिक्रोन वायरस जो है ये बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है और इसके रिगार्डिंग शायद कुछ और भी नया अपडेट आ जाए बाद में फ़्लाइट वगैरह का, तो कोई पता नहीं है, कुछ भी चेंजेस हो सकता है। तो इंडिया गवर्नमेंट बहुत ही एक्शन में है और सऊदी गवर्नमेंट, पूरे देश की जितनी भी गवर्नमेंट है, ठीक है, जो भी आपको हर देश का गवर्नमेंट एकदम सख्त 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 कानून लागू कर रहा है, मतलब नया नया एपी, नया नया कोरोना जो वेरिएंट आया उस पर एकदम हार्ड रूल अप्लाई कर रहा है, क्योंकि जो भी किसी भी देश से, जैसे अभी आप इंडिया आओगे ना किसी दूसरे देश से, इंटरनेशनल देश से, खास के जिन देशों पे नया वायरस आया है, तो आपको बहुत सा बहुत बार इंडिया में आपको बहुत सारे एयरपोर्ट पे नया नया ये लोग टेस्ट करेंगे, पता नहीं लैब टेस्ट करेंगे, क्या क्या सारा टेस्ट करेंगे। आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, देख रहे हो, ये नया सर्कुलर जारी किया गया इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से भी कि अगर आप इन सब देशों से आते हैं तो आपको हेवी टेस्ट से गुजरना होगा, क्योंकि इंडिया ऐसे ही हालत ख़राब है, डेढ़ साल गुजर गया, कोरोना ख़त्म नहीं हुआ, अब जाके यहाँ पे कोरोना ख़त्म हो गया तो ये नया वायरस फैलना शुरू हो गया है। अगली अपडेट उमरा के रिगार्डिंग है। इंटरनेशनल जितने भी लोग हैं सऊदी अरब में आते हैं उमरा करने के लिए, तो उनके लिए अपडेट है। आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ, सऊदी गवर्नमेंट का ऑफिशियल अनाउंसमेंट है। खास करके जितने भी लोग हैं अगर सऊदी अरब आते हैं उमरा करने के लिए, आप लोग भी इंडिया से डायरेक्ट जा सकते हैं उमरा हज करने के लिए। तीन दिन क्वारंटाइन रहना होगा। जिन लोगों ने सऊदी अरब के अंदर में वैक्सीन ली है और वो लोग उमरा करने आ रहे हैं तो उनको तीन दिन होटल क्वारंटाइन रहना होगा, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ हज की तरफ से ये अनाउंसमेंट है। खास करके आपको पहले बता दूं कि अगर आप सऊदी अरब आते हो डायरेक्ट इंडिया से, काम पे आते हो या आप नया वीज़ा पे आते हो या आप मतलब कि उमरा वीज़ा पे आते हो, तो आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना होता है, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट को पता होना चाहिए कि आप कब ट्रैवल कर रहे हो, कौन सा आपने वैक्सीन लगाई या नहीं लगाई, कौन से फ़्लाइट से आ रहे हो। तो ऑनलाइन वेबसाइट जो है मेरे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, वो फॉर्म भरना बहुत ज़रूरी है और पीसीआर टेस्ट की भी ज़रूरी है, ठीक है। बिना पीसीआर टेस्ट के आपको एंट्री सऊदी में नहीं मिलेगी, याद रहे। अगली अपडेट सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, अगर कोई भी अगर कोई भी सऊदी अरब आता है और क्वारंटाइन का रूल का उल्लंघन करता है, जैसे मान लो आप सऊदी जाते हो और आप सऊदी में जाके चार दिन की जगह पे दो दिन क्वारंटाइन करते हो, पाँच दिन की जगह पे तीन दिन क्वारंटाइन करते हो, रूल को तोड़ देते हो, तो आप पे दो लाख रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। दो लाख रियाल, चालीस लाख रुपया वो इंडिया का, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते हैं कि वायरस आके यहाँ फैले और प्रॉब्लम हो जाए। बस अल्हम्दुलिल्लाह इतना है कि इन लोगों ने बैन तो हटा दिया। अब अपनी इंडियन गवर्नमेंट भी देखो कुछ ना कुछ एक्शन लेती है तो आपको बता पता चल ही जाएगा। नया वेरिएंट बहुत ही हार्ड और बहुत ही ख़ास और बहुत ही डेंजर है, तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। अगली अपडेट जानते हैं सऊदी अरब में कोरोना के रिगार्डिंग। आज है उनतीस नवंबर, आज पच्चीस केस निकले हैं, सबसे कम केस है और उनतीस लोग ठीक हुए हैं। कोरोना तो अब है ही नहीं सऊदी में, तो क्या आपको मैं कोरोना की अपडेट दूँ, फिर भी मैं शामिल कर देता हूँ। हमारे कुछ भाई के सवाल जवाब थे, कल वाली वीडियो आप लोग देख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर भी आपके सवाल के जवाब दे देता हूँ। जावेद भाई, हम पहली बार सऊदी अरब जाना चाहते हैं तो हमें डायरेक्ट जाने में कोई परेशानी तो नहीं होगी, हमारे पास तवक्कलना नहीं है। तो आपको तवक्कलना नहीं है तो कोई बात नहीं है, आपके पास में जो आपने वैक्सीन लगाई है उसका रिपोर्ट होगा, जो आपका सर्टिफिकेट है ना आपके हाथ में, उसका फ़ोटो कॉपी निकाल के रख लीजिएगा, जो मोदी जी का फ़ोटो साथ में लगा हुआ है, ठीक है, वो ज़रूरी है। और आप ट्रैवल करते हो तो पीसीआर टेस्ट वगैरह ज़रूरी है। आप इंडिया से डायरेक्ट फ्लाई कर सकते हैं सऊदी अरब के लिए, लेकिन आप जो इंडिया से फ़्लाइट लेंगे तो आपको क्वारंटाइन पैकेज पहले ही लेना होगा। बिना क्वारंटाइन पैकेज लिए हुए आप सऊदी में ट्रैवल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर बिना क्वारंटाइन के आप गए एयरपोर्ट पे तो एयरपोर्ट पे फिर महंगा वाला क्वारंटाइन पैकेज आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे बहुत सारे सवाल है। जावेद भाई मेरा हुरूब लगा हुआ है, कैसे हटेगा? तो आप इंडियन एम्बेसी से कांटेक्ट कीजिए, वो आपकी हेल्प करेंगे। मैं बोलता हूँ इंडियन एम्बेसी जो अपनी सऊदी अरब में है उससे हेल्प लिया कीजिए, उनको ट्विटर पे कमेंट कीजिए, जैसे आप मुझे कमेंट कर रहे थे वो आपकी मदद करेंगे, वही आपकी मदद करेंगे, बाकी कोई मदद नहीं करेगा। थर्ड थर्ड पर्सन भी आपका मदद कर सकता है। बहुत सारे केरला वाले हैं, पाकिस्तानी लोग होते हैं जो हुरूब हटवा देते हैं और आपको भिजवा देंगे। ऐसे वो लोग पैसा वगैरह लेता है, लेकिन मैं बोलना नहीं चाहूँगा, लेकिन बोल सकता हूँ कि अगर आपकी इंडियन एम्बेसी हेल्प नहीं करती तो आप उनसे हेल्प ले सकते हो, ठीक है। चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए। कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। गलती हो जाती है, कभी कभी कोई मिस्टेक हो जाता है, तो सिर्फ ट्विटर पे मैंने कुछ गलत बोल दिया तो इसीलिए मैंने सॉरी बोला था। आप लोगों ने ट्विटर पे नोटिस किया होगा तो दोबारा से सॉरी बोलना चाहूँगा। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।